Hello friends, Supriya kitchen TV पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए आज का रेसिपी देख लेते हैं। बहुत ही मज़ेदार और चटपटी रेसिपी है। इसके लिए क्या क्या लगता है और इसे कैसे बनाया जाता है वो भी देख लेते हैं। तो पहले तो यहाँ पे मैंने चार केले लिया हुआ है, Kache kele लिया हुआ है। तो तीन अलग अलग तरीके की बनाने जा रहे हैं हम। तो देखिए मैं यहाँ पे केले को कट कर लेती हूँ इस तरीके से। पहले साइड में से दोनों को कट कर लेते हैं, दोनों साइड में से। और उसके बाद जो आलू छिलने होता है उसे मैं यहाँ पे इसका छिलका छील लेती हूँ इस तरीके से। बारिश का मौसम शुरू होने वाला है तो आप मज़ेदार चटपटा खाने का मन करता है गर्मा गर्म, तो आप इस तरीके से रेसिपीज़ बना सकते हैं। शाम के लिए हल्की फुल्की भूख लगी हो या फिर चाय के समय वगैरह। तो मैं यहाँ पे केले को स्लाइसेस में कट कर लेती हूँ इस तरीके से, छोटे छोटे स्लाइसेस में। ज़्यादा मोटा या ज़्यादा पतला नहीं कट करना है, मीडियम साइज़ का कट करना है। तो देखिए सारे केले को बिल्कुल इसी तरीके से हम एक एक कट करेंगे। देखिए यहाँ पे एक चीज़ का और ध्यान रखना है, केले का छिलका छीलने के बाद तुरंत ही आपको इसे पानी में डालना होगा, नमक वाले पानी में। और उसके बाद मैं यहाँ पे इसे भी पानी में ऐड कर देती हूँ ताकि ये काले ना पड़ जाए, इसीलिए पानी में डालकर रख दीजिएगा। और उसके बाद यहाँ पे एक बाउल लीजिएगा और मैंने यहाँ पे एक चौथाई कप जितना जो है बेसन लिया हुआ है उसे ऐड कर देती हूँ। और उसके बाद थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक और यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देते हैं एक छोटी चम्मच के करीब। तीखा अपने हिसाब से डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। थोड़ा सा हल्दी पाउडर। उसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा एक छोटी चम्मच के करीब अजवाइन लिया हुआ है, उसे हाथ से अच्छे से रगड़ कर ऐड कर देती हूँ। उसे ऐड करने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा स्प्रिंग ऑनियन लिया हुआ है, हरा प्याज लिया हुआ है, उसे भी हम बारीक का कट कर लिया हुआ है, उसे भी डाल देती हूँ। और उसके बाद थोड़ा सा चाट मसाला ऐड कर देती हूँ ताकि खाने में अच्छा सा चटपटा आ जाए। थोड़ा सा पानी डालकर अच्छा सा बैटर बना लेते हैं। ज़्यादा गाढ़ा या ज़्यादा पतला बैटर नहीं बनाना है, जैसे आप पकौड़े वगैरह बनाते हैं बिल्कुल उसी तरह से। तो देखिए हल्का सा पानी डालने के बाद इसे मिक्स कर लेती हूँ। थोड़ा सा पानी और ऐड कर देती हूँ, ज़्यादा ही थिक लग रहा है। तो परफेक्ट बैटर हमारा रेडी हो चुका है। तो चलिए अब हम गैस की तरफ चलते हैं। तो गैस के ऊपर मैंने यहाँ पे ऑलरेडी तेल गर्म होने के लिए रखा हुआ है। एक एक करके हम यहाँ पे केले के पकोड़े बना लेते हैं। तो देखिए इस तरीके से मैं यहाँ पे केले के पकोड़े बना रही हूँ। बहुत ही सिंपल और मज़ेदार लगते हैं खाने में। आपको वही प्याज के पकोड़े खा के बोर हो रहे हैं तो आप इस तरीके के केले के पकोड़े बना सकते हैं। तो देखिए एक एक करके मैंने यहाँ पे ऐड कर लिया हुआ है। इसे हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लेते हैं। गैस को मीडियम फ्लेम पर रखकर करना है, हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी ना रखें, तो ध्यान रहे यहाँ पे। तो हमारे सारे केले के पकोड़े रेडी हो चुके हैं। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे लंबे स्लाइसेस में भी कट कर लिया हुआ है और राउंड शेप में भी। तो अंदर तक कितना बढ़िया और यमी लग रहा है ना। तो इसे मैं यहाँ पे सॉस के साथ सर्व कर रही हूँ। इसे टेस्ट कर लेती हूँ। वाह, बहुत ही यमी और टेस्टी बना हुआ है, चटपटा भी बना हुआ है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कैसा बना वो भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलिए अब हम दूसरा वीडियो भी देख लेते हैं, उसे भी कैसे बनाया जाता है।
तो दूसरे वीडियो में मैंने यहाँ पे पत्ता गोभी लिया हुआ है, आधा लिया हुआ है, तो इसे मैं यहाँ पे कट कर लेती हूँ। तो देखिए इस तरीके से मैं यहाँ पे इसे कट लगा लेती हूँ। आप छोटे छोटे टुकड़े कर सकते हैं या फिर जैसे प्याज पकौड़े के लिए कट करते हैं ना, बिल्कुल वैसे भी आप इसे कट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ हल्का सा इसे कट लगा लेती हूँ और दो पार्ट कर लेती हूँ। एक पार्ट बाद में कट कर लेती हूँ, पहला एक पार्ट कट कर लेते हैं। अगर आपके घर में ज़्यादा लोग हैं तो आप ज़्यादा पूरा गोभी आप ले सकते हैं या फिर आधा गोभी भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे इस तरीके से पतले पतले स्लाइसेस में कट कर लेती हूँ, ज़्यादा मोटे स्लाइसेस में कट नहीं करने हैं। तो मैंने यहाँ पे सारा गोभी कट कर लिया हुआ इस तरीके से और थोड़ा सा इसके अंदर मैं यहाँ पे नमक ऐड कर देती हूँ और इसे अच्छे से मिला लेती हूँ। नमक डालने के बाद एक बड़े से बर्तन में मैंने यहाँ पे निकाला हुआ इसे। नमक डालने के बाद इसे मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद इसमें मैं यहाँ पे प्याज ऐड कर देती हूँ। तो मैंने यहाँ पे दो छोटे प्याज को बारीक सा कट कर लिया हुआ है लंबे स्लाइसेस में। उसके बाद यहाँ पे मैंने हरी मिर्ची को बारीक सा कूट कर लिया हुआ है और एक कप के करीब मैंने यहाँ पे बेसन लिया हुआ है। थोड़ा सा नमक और ऐड कर देती हूँ। नमक ध्यान से डालिएगा क्योंकि ऑलरेडी हमने यहाँ पे पत्ता गोभी पे नमक ऐड किया था। थोड़ा सा हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। अगर आप हरी मिर्च ऐड किया हुआ है तो आप कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर स्किप भी कर सकते हैं। तो इसे हम यहाँ पे पहले ड्राई मिक्स कर लेते हैं। अगर पानी की ज़रूरत लगे आप पानी डाल दीजिएगा, अगर नहीं लगे तो आप ऐसे ही इसे मिक्स कीजिएगा। तो ये परफेक्ट तरीके से रेडी हो चुका है। तो देखिए इस तरीके से ये रेडी हो चुका है। तो चलिए अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। तो ऑलरेडी मैंने यहाँ पे तेल भी गर्म होने के लिए रखा हुआ है। तेल भी हमारा गर्म हो चुका है। गैस को मीडियम हाई फ्लेम पर रखकर हम पकौड़े को फ्राई कर लेते हैं। तो देखिए एक एक करके हम यहाँ पे धीरे धीरे से पकौड़े को ऐड कर देती हूँ। आप चाहे तो यहाँ पे चम्मच से भी ऐड कर सकते हैं। तो अच्छे से फ्राई कीजिएगा इसे धीरे धीरे से। गैस को लो टू मीडियम फ्लेम पे रख दीजिएगा। पहले हाई फ्लेम पे रखकर गर्म कीजिएगा तेल को और उसके बाद लो टू मीडियम फ्लेम पर रखकर फ्राई कीजिएगा। तो एक एक करके मैंने यहाँ पे पकौड़े को सारे फ्राई कर लिया हुआ है। आप देख सकते हैं क्रिस्पी और टेस्टी लग रहे हैं ना। तो इसे हम निकाल देते हैं और जो बाकी का बचा हुआ बैटर है उसे भी मैं यहाँ पे एक एक करके पकौड़े छोड़ देती हूँ। तो देखिए धीरे धीरे से आपको फ्राई करना है। डालते ही तुरंत इसे नहीं पलटना है, चम्मच से धीरे धीरे से अच्छे से पलट दीजिएगा। चारों ओर से अच्छे से गोल्डन क्रिस्पी होने तक आपको फ्राई करना है। तो ये भी फ्राई हो चुके हैं, तो इसे भी मैं यहाँ पे निकाल देती हूँ। तो मैं यहाँ पे इसे सॉस के साथ सर्व कर लेती हूँ। आप चाहे तो हरी चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो देखिए कितना बढ़िया और सिंपल है ना। बारिश का मौसम शुरू होने वाला है तो आप इस तरीके के पकौड़े आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही मज़ेदार और चटपटी है। बाहर खा खाने से अच्छा है आप घर पे ही बनाकर खा सकते हैं। तो देखिए अंदर से भी अच्छी तरीके से ये फ्राई हो चुका है, आप देख सकते हैं। तो चलिए अगला और तीसरा वीडियो देख लेते हैं, आखिरी वीडियो भी, उसे भी कैसे बनाया जाता है और उसके लिए भी क्या-क्या लगता है। तो इसमें मैं यहाँ पे पालक लिया हुआ है।
तो पालक को मैंने यहाँ पे अच्छे से धो कर लिया हुआ है और उसके बाद एक आलू, चार हरी मिर्ची लिया हुआ है। तो इन सभी चीज़ों को हम कट कर लेते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे पालक को कट कर लिया हुआ है, आलू को कद्दूकस कर लिया हुआ है, हरी मिर्ची को बारीक सा कट कर लिया हुआ है। आलू मैंने यहाँ पे ग्रेडर से ग्रेड करके लिया हुआ है। तो कच्चा आलू लिया हुआ है, उबला हुआ आलू नहीं लिया हुआ है। हरी मिर्ची आलू इसमें ऐड कर देते हैं और उसके बाद थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर ऐड कर देते हैं, थोड़ा सा चाट मसाला ऐड कर देते हैं, थोड़ा सा अजवाइन ले लेते हैं, उसे भी हाथ से अच्छे से क्रश करके डालेंगे। तो सारी चीज़ें ऐड करने के बाद नमक ऐड करेंगे। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा लहसुन और अदरक का पेस्ट ऐड कर देते हैं और इसे अच्छे से ड्राई मिक्स कर लेते हैं। और उसके बाद यहाँ पे बेसन ऐड कर देते हैं। मैंने यहाँ पे आधा कप बेसन लिया हुआ है। यहाँ पे बेसन देखकर यूज़ कीजिएगा। तो देखिए पालक जो है पानी छोड़ता है तो थोड़ा थोड़ा करते हुए हम बेसन डालते जाएंगे। तो टोटल मैंने यहाँ पे आधा कप के करीब बेसन यूज़ किया हुआ है। तो देखिए इस तरीके से मिक्स करते हुए हल्का सा मैंने यहाँ पे पानी छिड़क देती हूँ, ज़्यादा नहीं छिड़कना है और ना ही ज़्यादा बेसन भी ऐड नहीं करना है आपको। तो देखिए थोड़ा थोड़ा सा मैंने यहाँ पे पानी डालते हुए इसे अच्छे से एक डो जैसा बना रही हूँ। पकोड़े आने चाहिए, उतना ही आपका ये डो रेडी होना चाहिए। तो चलिए एक एक करके पकोड़े को छोड़ देते हैं। सा अच्छा रेसिपी लगा आप ज़रूर कमेंट करके बताना और आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बारिश का मौसम शुरू होने वाला है तो बारिश के मौसम में पकोड़े खाने का मज़ा ही कुछ और होता है। तो देखिए मैंने यहाँ पे धीरे धीरे से एक एक पकोड़े छोड़ रही हूँ। देखिए हल्का सा गैस फ्लेम जो है लो टू मीडियम फ्लेम पे रख कर आपको फ्राई करना है। अगर हाई फ्लेम पे रखोगे तो पकोड़े आपके जल सकते हैं। सिंपल और टेस्टी मज़ेदार हमारे palak ke pakode रेडी हो रहे हैं। डालने के बाद तुरंत ही आपको इसे पलटना नहीं है, तो ध्यान रहे यहाँ पे थोड़ी देर हो जाने के बाद हल्का सा बबल्स कम हो जाने के बाद ही आपको इसे पलटना है। इन तीनों में से कौन सा अच्छा लगा वो भी हमें कमेंट करके बताना हो और आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा कैसा बना। अगर Video अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि ऐसे ही मज़ेदार और चटपटी रेसिपी आपको मिलते रहेंगे। कोई रेसिपी चाहे तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताना। तो चलिए देखिए हमारे पकोड़े जो है फ्राई हो चुके हैं, तो इसे मैं यहाँ पे निकाल देती हूँ और उसके बाद यहाँ पे चार हरी मिर्ची को भी फ्राई कर लेती हूँ। इसके साथ खाने के लिए पकोड़े के साथ और भी चटपटा लगता है। तो गर्मा गर्म इसे सॉस के साथ सर्व कर लेते हैं। देखिए कितना बढ़िया और यमी और टेस्टी लग रहा है, क्रिस्पी भी बना हुआ है। तो ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी के साथ अगले Video मिलती है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।